टाइम ट्रेवल हमेशा से ही लोगों के बीच चर्चा का एक विषय रहा है। हालाँकि ज्यादातर लोग मानते हैं कि ऐसा कर पाना असंभव है, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी हैं जो ये मानते हैं कि टाइम ट्रेवलिंग संभव है। वो लोग ऐसा क्यों मानते हैं, उनके क्या सबूत हैं? इन्हीं सवालों के बीच 1938 में बनाए गए एक वीडियो से कॉन्स्पिरेसी थ्योरी शेयर करने वालों को यकीन हो गया है कि टाइम ट्रेवल संभव है, जब उन्होंने उस फुटेज में एक महिला को फोन पर बातचीत करते हुए देखा। दरअसल एक रिपोर्ट के मुताबिक 1938 में शूट किए गए फुटेज से कॉन्स्पिरेसी थ्योरिस्ट का दावा है कि ये टाइम ट्रेवल को साबित करता है, जिसमें एक महिला अपने कान के पास हाथ रखे हुए है, जैसे कि वो फोन पकड़कर बातचीत कर रही हो, ऐसा देखा जा सकता है। जबकि 1938 में सेलफोन का आविष्कार ही नहीं किया गया था। बता दें कि पहला हैंडसेट मोबाइल 3 अप्रैल 1973 को न्यूयॉर्क सिटी में मोटोरोला के मार्टिन कूपर ने प्रदर्शित किया था। इस बात को ध्यान में रखते हुए सामने आए video conspiracy theorist time travel के ताज़ा सबूत के रूप में उसे देख रहे हैं। उनका कहना है कि टाइम ट्रेवल वास्तव में संभव है। उनके अनुसार फुटेज में मोबाइल सेलफोन के आविष्कार से दशकों पहले महिला को उस पर बातचीत करते हुए साफ तौर पर दिखाया गया है, जो टाइम ट्रेवल के अस्तित्व को साबित करता है। बता दें कि ये फुटेज पिचासी साल पहले अमेरिका में एक फैक्ट्री के बाहर फिल्माया गया था। टाइम ट्रेवल के सबूत के तौर पर पेश किया जाने वाला ये वीडियो यूट्यूब पर भी मौजूद है, जिसे अब तक 17 लाख से ज्यादा बार देखा जा चुका है। इस वीडियो में फोन पर बातचीत करते हुए देखी गई एक महिला ने नेटिजन्स का ध्यान अपनी ओर खींचा है। हालाँकि क्या वे वास्तव में फोन पर बातचीत कर रही थी या सिर्फ अपने चेहरे पर हाथ रखे हुए है, इसकी पुष्टि करना असंभव है, लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि उसके हाथ में कुछ है। इस बीच एक व्यक्ति ने दावा किया कि वो महिला उसकी परदादी है। उन्होंने कहा कि जिस महिला को आप देख रहे हैं वो मेरी परदादी ग्रटूड्स जोन है। वो 17 साल की थी। मैंने उनसे इस वीडियो के बारे में पूछा और उन्हें अच्छी तरह से इस बात को याद है। उन्होंने बताया कि वो कहती हैं कि ड्यू पॉन्ट के फैक्ट्री में एक टेलीफोन कम्युनिकेशन सेक्शन था। वो वायरलेस टेलीफोन के साथ एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। ग्रटूड और 5 अन्य महिलाओं को एक सप्ताह के लिए टेस्ट करने के लिए ये वायरलेस फोन दिए गए थे। ग्रटूड एक वायरलेस फोन पकड़े हुए वैज्ञानिकों में से एक से बातचीत कर रही हैं, जो चलते समय उनके बगल में नजर आ रहे हैं।